नमस्कार दोस्तों आप शिवी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आप शिवी को बता दें कि आने वाले दो दिनों का शमय आप शिवी के जुनकाल में होने वाला है बहुत ही बड़ा अनुखा बदलाव जिने आप कभी शपने में भी शोच नहीं शक्ते हैं जिया दोस्तों हम आप शिवी को बता दे कि आज की इस वीडियो में हम आप शिवी को जो महत्पून बात बताने वाले हैं दोस्तों इन्हें जानना इन्हें शमजना आपके लिए बेहती आफशो होंगे खाश कर दोस्तों आने वाले दो दूनों के अंदर जिहां दोसों याश्य में कुछ यसी बड़ी खुश्कबरी आप शिवी को प्राप्त होने वाली है जिन्य आपको अपने ही अंदर दबा कर रखना है जिन्य दोसों और आप शिवी को बता दें कि अच्छ आपके भरे दोर के हमेशा शुरूआत होती है अगर आप इशा गलती करेंगे तो दोसों आने वाले रणी गंटों के इंदर आपके दिल के भी टुकड़े टुकड़े हो शकते हैं क्योंकि आप जिन पर भरोशा करने वाले हैं वे आपको शबशे बड़ा दोखा देने वाला है तो दोसों बश शमय रहते हो जाए शावधान और इस वीडियो को अंत तक ध्याश दिखिएगा जिया दोसों दोसों अगले दो जुनों का शिमी आपके लिए कोई आम शमय नही पुन होंगे और बहुत यदा खाश होंगे तो अगर आप इन बातों का ध्यान रग लेंगे तो दोस्तों हम आप शिवी को विदा दें की श्राक्षा भगवान श्रीराम जी आप शिवी के ऊपर अपने किर्पारदिष्टी बर्ष रहेंगे ही शादे शाद आप शिवी के एक नई दिशा के होर जाएगा जिया दोस्तों तो दोस्तों आछके इस वीटियो को आप भुल कर भी मिश्मत कीजेगा और दोस्तों ने शुरूर शेले कर अंध तक बिल्कुली ध्यांशी दिखिएगा जो भी जा तक आज के इस वीडियो को अंतर तक बिना स्केप किये देख लेगा दोस्तों इस बात की गैरंटी है कि उन्हें शभी के जियुनकालमी एश में मगवान शिर्राम जी का अर्शी मश्रिबाद प्राप्त होगा और जियुनक आपको नुक्षान पहुंचाना चाहते थे दोस्तों यह अश में वह जल जल कर खाक हो जाएंगी उनका विनाश होना निश्चित है जिया दोस्तों शर्व परतम दोस्तों आप शिर्राम जी के शच्चे पिरभागते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा श्रु लाइक ज चुनका जब में खूशियां बर्शे जिया दोस्तों और दोस्तों चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को सबसे पहले शब्सक्राइब कर लें और दोस्तों कमेंंड बख्ष में शच्चे मन शच्चे हीड़ देभागशी जय श्रीराम जरूर लिखेगा ताकि बगव जिसमें, आप शुवी के जुवपान निर्मान हो चुगा है। इसलिए जुवपान को बहुत यह दुमान बकिनानाएं। होना निश्षित है। जी हैं दोसुं इसलिए दोसुं आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मिशना करें। और दोसुं इन्हें अंत तक बिल्कुल ही ध्याशी दिखेगा। दोस्वं हम आपको हरी über बाद बिल्कुल ही ध्याशी शमजाने वाले हैं। हर एक बाद कि आने वाले 48 गंटों के इंदर गरों के स्थिति में चंदरमा के जो दस्षम अस्थान है दोसों आप शिबी के जुनकाल में अमलकिरति योग कानिर्बान होने वाले हैं यानि ये दोस्तों आप शिबी के जुनकाल में शफल अमल किरती योग का निर्मान आने वाले 48 घंडों के अंदर होने वाले हैं पर दोस्तों इस गरह के निर्मान होने के कारण दोस्तों आप शिबी के जुनकाल में शफलताओं की बाड लगने वाली है जिया दोस्तों आने आप श्रीवी के जुनकाल में अब आपके खुश्यों के दिन आने वाले हैं जिहादोसुन अब आप श्रीवी का सोया हुआ नश्युब जागने वाले हैं जिहां दोसों धरसल दोसों हम आप शिवी को बता दे कि आपने अपने जुनकाल में अभी तक वो खुशियां नहीं पाई है जिन के लिए दोसों आप पिछले कईश में शे पिछले कईशालों शे मेहनत कर रहे हैं जिहां दोसों और आपके शा रहने वाले बहुत शारेशे व्यक्ति हैं जो कि दोस्तों हमेशा अपने जुनकाल में पूरी कारही करते हैं लेकिन दोस्तों वो अपने जुनकाल में खुश रहते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शिबी को बता दें कि वे भले ही अपने जुनकाल में खुश रहते हैं वे भले ह आपको हमेशा नुक्सान पहुंचाने के बारे में सुझते हैं, दोसों अब उनका विनास निस्चित है, कि दोसों आप शिबी को बिदा दें कि अब आप शिबी के जुनकाल में जो ये अमल किरती नाम का शिबीयो का नर्मान हुआ है, इनके कारण दोसों शबसे बड़ा जो बिल्कुल ही शबल हो जाएंगे, जी हां दोसों राने वाले 48 घंटों के अंदर दोसों जो खुशकबरी आपको मिलने वाली है, दोसों बिल्कुल ही आप शिबी के दुस्मन जल जल कर मर जाएंगे, जी हां दोसों आने वाले 48 घंटों का शिबीयो में आपके लिए भगव में उतनी खुशियान नहीं मिली है जितना आप हगदार हैं जितने आपने मेहनत किये हैं उतना दोस्तों आपको परिड़ाम अभी तक भी नहीं मिला है लेकिन दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि घरहों की चाल हमेशा बदलती है इश्वर का नजर हमेशा हम शबी के जुनक काल में वाश्यम में आ चुका है कि दोस्तों आप शबी को बता दें कि आपका शहवाव शब्शी अलग है जहां दोस्तों आपके बगलवाली की आपके शाकर्मी के शहवाव आप शे बहुत यदरभिन हैं जिन दोस्तों वो लोग हमेशा खुद के ही लावी की बारे में श शिबत में हो तो दोस्वों आप हाँत बढ़ा देते हैं लेकिन दोस्वों हम आप शिबीय को बता दें कि शब का सोच आपके जिशार नहीं है और दोस्वों कई बार आप इन्हीं के कारण भी गड्ये में बे गिर जाते हैं जिया दोसों आपके दयालू परविर्ती आपको कई भार नुक्षान भी देता है लेकिन दोसों हम आप शिवी को बता दें कि ये दयालू परविर्ती आप शिवी के लिए बहुत अच्छा कर्म है जिया दोसों आप शिवी का शिवी के परती अच्छा वैवार करना दोसों भगवान शिराम जी की नजरों में आपको शब से उंचे रखते हैं जिहां दोसों हम आप शिबी को बता दें कि आप पिछले करिश में से अपने जीवन काल में मेहनत करते आ रहे हैं दिन रात आपने एक किये हैं लेकिन दोसों फिर भी आपको वह खुशकबरी नहीं मिली है जितना आपने मेहनत किये हैं लेकिन दोसों हम आप शिबी को बता दें कि आपके जुनकाल में अब वो शमे जा चुका है जो कि आपके अपने बन कर आपको लुटने का प्रयाश करते रहते हैं जिहाँ दोसों आप लोग बिल्कुली शरल सभाव की इंसान होते हैं किशी के साथ ज्यादा च्छल नहीं करते हैं मूँ पर हमेशा शाफ-साफ बोल देते हैं इशी के पेठित दिल में आपको पाफ रखना नहीं आता जियां दोस्वोजों लेकिन आपके ही शेकर्मि आपके ही शात रहने वाले आपके अपने लोग आपसी हमेशा इसी के ही भावनाशे बहुत रहादा जलते ही और दोस्तों जलन के ही भावनाशी आपको नुक्षान पहुचाने के कारी भी करते हैं लेकिन दोस्तों शमे के शाथ आपने अपना मेहनत को कमने के हैं दोस्तों पिछले शमे में आपको कितने भी मुश्य बदाये हो कितने भी बड़ी शमस्याएं आये हो लेकिन दोस्तों आपने जिशे तेश्वी करके अपने कारियों पर लगे रहे हैं और दोस्तों अपने जिवन काल को जिये हैं बले ही दुख मिला है लेकिन दोस्तों कहीं पर आपने हार नहीं मानी है दोसों परश्टती के इशा भी राहो आपने हर जगा शाहस के साथ आगे आये हैं जिहां दोसों लेकिन दोसों हम आप शुबी को बता दें कि अभी भी आपका वह शमय नहीं आया है जिन के लिए दोसों आपने इतना मेहनत किये हैं जिहां दोसों लेकिन दोसों हम आप शिबी को विदा दें कि अगले 48 गंटों के अंदर अब आपका वो शम्य आने वाले ही जिहां दोसों जिन के लिए आप दिन रात मेहनत करते थे जिहां दोसों आप शिबी को बिदा दे की अगले 48 गंटों के अंदर दोसों आप शिबी के जिवन काल में जो गरहों के इतिती बन रही है दोसों इनकी नुशार आप शिबी को धनलाब के इशाथ साथ जिवन काल में आपको वो शब कुछ मिलने वाली है जिन खेली दोसों आपने पिछले शमय महिनत कर रहे थे हम आप शिबी को बता दें कि आज के इस दोर में पेशे की शब्शे बड़ी शमश्या है जिए दोसों और आपके भी जूनकाल में पेशों की शमश्या पिछले कई शमश्या चल रहे है जीहां दोसुं अगर आपके पाश पेशा आता है तो दोसुं वह पेशा कहाँ चाला जाता है؟ मर्म नहीं आता है शादिशाद दोस्तों आप भी बता दें कि जब आप मेहनत करते और थो जिन्य लोगों के लिए आपने जुन काल की रात прошumya नहीं धेखे जिए लोग आपके जुन काल में हमेशा कर शामने आते हैं। तो दोसों आपको बहुत दुख होता है जिया दोसों बहुत बार आपके जुनकालमी इश्परकार की मुश्य बताई है कि यो आप आपको रोना तया गया है लेकिन दोसों फिर भी आपने अपने आशु को किसी के शामने नहीं दिखाए हैं पर दोसों आप मन ही मन रोते हैं आप अपने कश्टों को देकर आप खुदे कुदरोते हैं और किशी को भी ये चीट मालूम नहीं होने देते हैं। लेकिन दोसों हम आप शिवी को बता दें कि आपका यही रवाया, आपका यही शंगरशील जीवन आपके लिए एक अच्छी कर्म बनते हैं। जीह दोसों और आपके अच्छे कर्मों का ही फल है जो यश्मे गनों के श्दती इतना फरवल आप शिवी के खुंडली में बन रही है। जीह दोसों सबसे पहले आप शिवी को बता दें कि आने वाली 48 गंडों के अंदर जो गनों के इस्तती बनने वाली है इनमें आपको बड़ी बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है। श्मेश्या आपके जिवनकाल से जड़श ही खत्म होने वाले हैं। दोसों भले ही आपको अपने कानों पर यकिन नहीं होगा इन बातों को शुन कर। लेकिन दोसों हम आप शिवनकाल में अब घटकर ही रहेगी। जियां दोसों इन घटनाओं को होने शिये दुनिया की कोई भी ताकत अब रोक नहीं शक्ती। जियां दोसों इशिली दोसों हम आप शिवी को बिदा दे कि अपने जुनकाल में आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। जिसिक दोसों अगर आपके जुनकाल में आने वाले 48 घंडों के अंदर कोई महत्पुन खुशकबरी आपको मिलती है। कोई महत्पुन कारे आपशिवी के बन जाते हैं जा फिर जिर दोसों कोई बड़ाश्य धनलाव आपशिवी को प्राप्ट हो जाता है। दोस्तों एशा अगर आप करेंगे अपने जुनकाल में, दोस्तों ध्यान रखिएगा कि मुश्युगतों का शामना आपको फिर्शे करना पड़ेगा, इसलिए दोस्तों भोल कर भी आपको यह गलती अब नहीं करनी है, शाक्षा दोस्तों भगवान शुरीराम आपशिवी के जुनकाल में प्रशन हुए हैं, आपशिवी के दुखों को भगवान शुरीराम जी देख नहीं शक्ते, कि वो दोस्तों हम आपशिवी को बता दें, कि आपका कर्म और आपका इशा भाव है, इशी शरधा इश्वर की प्रती है, कि दोस्तों इश्वर भी आपशे मिलने के लिए बहुती प्रेटित हो जाते हैं, जिहां दोस्तों, और आने वाले 48 घंटों के अंदर आप श्वैंग अपनी आखोंशे ही इश्वर भगवान शुरीराम जी का शक्ती को देख पाएंगे, जिहां दोस्तों, हम आपशिवी को विदा दें, कि आने वाले 48 घंटों का श चबसी बड़ाव अर्दान शाबित होने वाले हैं, दोस्तों, यश में धनशी जुडी शवी परकार की शमयश्याएं खत्मोंगी, घर की जो भी आर्थिक दंग्या है, घर में जो भी पेशों की शमयश्याएं चल रही हो, आफिर किशी परकार का जगडे चल रहे हो, किश अपने जुनकाल में कुछ महत्पुन बातों का ध्यान रखना सबसे ज़्यादा जरूरी होगा, जैसे कि दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि अब शिवी आपको अपने जुनकाल में जो भी कारी करेंगे, दोस्तों सो शमच कर ही कारी करेंगे, दोस्तों एशा कोई भी क नुक्षान दाय की रहा है, खाशकर दोस्वों आप जिन के उपर शबसे जदा भरोशा किये हैं, और उनके इश्चला को आप जब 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 माने हैं, दोस्वों आपको नुक्षान ही उठाना पड़ा है, दोस्वों शबसे बहतर होगा, कि आप अपने घर के बड़ी बुझ जिर्वों का ही श्लाहमाने इससे दोस्तों अपने आने वाले जुनकाल में जो भी आपको शमयश्याय मिलेंगी उनसे आप मुक्ति भी पाएंगी और अशानिशी उनका शमधान भी ढूंड पाएंगी जिया दोस्तों और अगला जो शावधानी आपको अपने जुनकाल में वो यह रखनी है कि दोसों शमय को बिल्कुल ही बरवाद नहीं करना है दोसों शमय एक परकारशी इशुवर का दिया हुआ हमारे लिए कोई खाजाना है जिया दोसों और ये खाजाने में हम जितना महनत करेंगे जितना उनका शही स्यूपयोग करेंगे दोसों वह शमय हमारे अप्ट नूप्शान भी उठाना पड़ा होगा जेंडूस्वूं और व warehouse ias में आप याद कर रहे होंगे कि वusting में हमारी लिए बहुती किम्ती शमः हैं वहाई में हमने इतने पेशी को कमाये है वाश्य में हमने अपने जुनकाल में इतने शिफलताओं को कमाया है इतने मांशमान को कमाये हैं तो दोस्तों वाश्य में आपके लिए सबसे दा महंगे शावित होते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शबी को बदा दें कि शमे महंगे शावित नहीं होते हैं दोस्तों महंगे तो आप शावित होते हैं जितना आप अच्छे कारी करते हैं जितना आप हमेशा कारियों में मलनगार कार करते हैं उतना ही शमय का शाथ गरहों का शाथ और इश्वर का शिरबाद आप शवी के शाथ रहता है और हमेशा इश्वर आप शवी को हमेशा शवी कारियों में भी शयू होगा जिया दोसों इश्क प्रांती हम आप शिवी को बिदा दें कि आने वाले 48 घंडों के अंदर दोसों आप शिवी के जुनकाल में कई एश्य युजनाई बनने वाली है जहां पर आपको कार्य करने में सबसे ज्यादा मेहनत भी लगीगी लेकिन दोसों एश्य कार्यों मे आप बिल्कुल ही ना घवराई जहां दोसों जो भी कार्य कर रहे हैं उनवें बश आपको इश्य ओर का नाम लेकर आगे बढ़ना है दोसों हमेशा आपको अपने कारियों में शिवलता मिलेगी जहां उन कारियों को करने के लिए श्यवर आपको श्यक्ति देगा बश आप प्रजय को एशूवर का नाम लेना है और दोसनों आगे बढ़ते जाना है दोसनों यकीन मानि आप शिभी के जीवनकाल में अगले 48 घंटों के अंदर आप शिभी के जुनकाल की शिवी परकार के प्रुषानिया शमाप्त होने वाली है जिए दोस नहीं दोसनों एशक innate दोस् शुभाग शालीज में लेकर आने वाले हैं। जें माधना आपशिबिक के कुंडली में होना कोई आम बात नहीं है। आप आपरिष्वग का निर्मान बहुत-बिर होते हैं। जो कि शुर्वर के पढ़ती करके प्रष्वासाँ के दर्षिय नोग दोस्तों उन्हीं के जुनकाल में इशुवर उनके फल देने के लिए उनके कर्मों का फल देने के लिए इशे महत्पुन यूगों का निर्मान करते हैं जियां दोस्तों इशक उप्रांदी दोस्तों हम आप शिबी को बता दें कि शत्रू का विनाज आप शिबी के जिवनकाल में केशी होगा, दोस्थों, शबसे पहले आप SHIBी को बता दें कि शबलता की बाड आप uphold के जुनकाल में आने वाली है और जो भी शत्रू आपको देखकर बहुत जाधा हंसते थे जो भी शत्रू आपको देखकर बहुत पुरी शद्मे में पाएंगे जिहां दोसों और जो आपके उपर हंसते थे दोसों उनका यश्मे बहुत ही बुरा हाल होने वाले हैं जिहां दोसों बस हम आपको यही बात कहना चाहेंगे कि आपको अब कुछ भी नहीं करना है उन लोगों को बिलकुल भी उनके बारे में नह हैं उनका शब्द अपने मुह पर लाना है बस दोसों आपको अपने जुनकाल में कारी करने हैं जो भी शबलताएं आपको इश्वर दे रहा है जो भी शबलताएं बगवान श्री राम आप शबी को दे रहे हैं दोसों उन्हें आपको बश लेना है और अपने जुनकाल में आगे बढ़ना है दोस्तों यकीन मानिए आने वाले 48 घंडों का शमे आप शिवी के जुनकाल में खुश्यों की हर याली होने वाली है हजी हाँ दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि दोस्तों अगले 48 घंडों के अंतर आप शिवी को अपने जुनकाल में कुछ महत्पुन उपाय को भी करना चाहिए जिनसे दोस्तों आप शिवी का जो भी शमय है वो बिल्कुली शक्ति शाली शमय बन जाएगा और यश्मय जो भी आपके विप्रित घरा है वो भी आपको शुफल देंगे दोस्तों यश्मय आपको कौन से महत्पुन उपाय को करना चाहिए जिनसे दोस्तों आपको अपने घर की शबिश महिशाओं से मुटि मिले और घर में जो भी ब्रक्त है घर में जो भी आपके कारे हैं वो बिल्कुल ही शमपन हो जाए जिए दोस्तों दोस्तों हम आप शिपी को बदा दें कि शबसे पहला उपाए आपको अपने जुनकाल में यह करना है कि दोस्तों आप शिपी के जुनकाल में पेशा होता ही रहता है कि पेशा आपकी जुनकाल में टिकता ही नहीं है जिया दोस्तों आपके राशी के बहुत शारे जात तक इस बात को लेक को नहीं पाता है जिए दोस्वं आप इतना मेहनत करते हैं इतना शंगर्च करते हैं और वापेशा आपके पास नहीं ठिकता है कोई ने कोई बिदन बदाओं में वापेशा खर्च होई जाता है तो दोस्वं इनके लिए आपको कौन सी उपाई अगली 48 गंटों के अंदर करन चाहिए जिनसे की दोस्वं आप शिवी के जिवनकाल में माता लक्षमी का शिर्वाद शिघरी प्राप्त हो और शिवी पेशे आपके पास रहें जये दोस्वं धन आप शिवी के घर में रुख जाए तो दोस्वं यह आपको क्या करना है जिया दोस्वं शब्से पेले कपड़ा लेना है उशे बिचा कर उश पर लाल चंदन का टुकड़ा लाल गुलाब के फूल रोली तदा 48 पेशे रखें दोस्तों फिर उश कपड़े में शारे शमान को बांद कर पोटली नुमा बना कर अपने घर में जो तीजोरी है या फिर गल्ले हैं उनमें रख लें दो चाहते हैं कि पेशा उनको हम रखेंगे वो पेशा नहीं रुकता है दोस्तों अब आपके जिवनकाल में इस उपाय को करने शेद धन जरूर ही रुकेंगे शादिशा दोस्तों आप शिवी के घर में माता लक्ष्मी का वाश्च होगा जिया दोस्तों इस उपाय को आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है इन्हें आपको करना ही करना है जिया दोस्तों इश्क प्रांदी दोस्तों हम आप शिवी को बिदा दें कि आपके जिवनकाल में अब शत्रू का विनास होना निस्टित है जिया दोस्तों और इसकी लिए आपको एक मैत्पन उपाय को भी करन पर फांच में ब्रहं उसनिंदर करता है उनका महेनत कफल दुगने तेजी से उन्हें प्राप्ट होता इसलिए दोस्वों बहुत शारे शटूडेंट होंगी जो कि शुबह के शुमे पढ़ते हैं और शुबह के शुमे इश्व की देवे शक्तिया उनके शाहत होती है जिये सुर्भबॉh का शुमे ब्रह्म मुरत का शुमे होता है इसुर्ब परकार के कारें दूगने लाब देते हैं यह अशी परकार आने वाली अटारिश गहंटों का जो शम्हें होगा आपके गहँँ की तती बहुत ही शक्ति साल होने वाले हैं खास कर शत्रूं के लिए इसलिए वीडियो का सिफस्र कि की शत्रूं का विद्हों होना निस्सित है जो भी शत्रू है जो भी दुश्मन है एश में उनके जुनकाल में खुन की नदिया बहने वाली है वो लोग बहुत ही रोने वाले हैं तो दोस्तों इसे में आपको थोड़ा शम महत्पुन पाए भी करना होगा ताकि शम आपके लिए और भी शक्ति-शालिय हो जाए जेया दोस्तों तो यश्म आपको कौन से कारी को करना है जेया दोस्तों क्युक scholar का विदाने कि की आपके जो भी शत्रू होते है वह आपको कभी भी खुश नहीं देखना चाहते हैं चाहे आप उनके लिए कितना भी अच्छा सोचें छहें आप कने बारे में कुछ और नजर लगाने के कार हमेशा वो करते रहते हैं कई परकार के टोने टटके आप शीविक जुनकाल में भी करते हैं तो दोस्तों इन से बचने के लिए शत्रू का विनाश करने के लिए अगले अगले 48 घंटों के अंदर आप शीविक को बता दें कि जो भी शत्रू आप शीविक के जिवनकाल में हैं जो आपको खुश नहीं देखना चाहते हैं उन शीविक के घर के आगेशे दोस्तों थोड़ा शे मीट्टी आपको ले आकर हर्मान जी के मंदिर के शामने रख देना है जिया दोसों और थोड़ा शाप आपको उनमें क्या करना है कि दोसों महाबली हनवान जी का जो शिंदूर है उन्हें लगा कर उन्हें बिलकुल ही एक लाल कपड़ी में लपेट लें और दोसों आपको उन्हें उठा कर सबशे पहले आपको अपने घर की जो दक्चिन दोस्वों वहां पर जाकर गार देना दोस्वों इशा करने से जो बकुल भून कर भी नहीं सोचेंगी प्रोज़ा ऐसी हूपाय को श्विक्षेज जिन्यों जो कि जिहां दोसों तो दियान रखिएगा कि अगले 48 गंटों के अंदर अगर आप यह उपाय करती हैं तो शमे किस्ति जैसी है उनकी शाथ गरहों का भी शाथ मिलेगा और आपके जुनकाल में शर्वी परकार के शत्रुआ का विनाश होना हन्निसी थे जिहां दोसों इश्क उपरांजी दोसों हम आप शिवी गुबता दें कि यह आपको अपने जुनकाल में कुछ और भी महत्मुन उपाय को करना चाहिए जिनसे दोसों आने वाले 48 गंटों के अंदर जो गरहों की इस्तिती है वो दोसों और भी शक्ति शाली हो जाए और और भ कुछ महत्मुन बातों का द्यान रखना होगा जो के दोसों आपके लिए बहुत यह अच्छा है जिहां दोसों शब्चे पहले दोसों आपको अपने जुनकाल में दोसों आपको अगले 48 गंटों के अंदर के शिवी माताल लक्षमे के मंदिर जाकर कमल के फूल नारियल अर दोसों बिल्कुल भी चुटकरा मिलने में विलंब नहीं होगा जिहां दोसों और दोसों एक और भी महत्मुन उपाय है जो कि शत्रू के विनाश के लिए है वो यह है कि कपूर के काजल से शत्रू का नाम लिख कर दोसों अपने पेरों से मिटा दें और वाशी में आपको एक बार हनुमान चलिशा का पाट कर दिना है या फिर राम नाम का जाप आपको एक शोव आठ पर करना है दोसों इशाग कर देते हैं तो दोसों यकीन मानिए आप शिवी का शत्रू बिल्कुल ही आप शिवी के जुनकार से मिट जाएंगे उनका नाम और निशान भी आप शिवी के जुनकार में नहीं रह पाएगा दोसों हम आपको यह उपाई इसलिए बता रहे हैं कि दोसों अगले 48 घंटों का शुमें खासकर आपके लाब के भी शुमय हैं और शबसे दब महत्पुन आपके दुश्मनों के लिए हैं जिह दोसों जो भी आपके दुश्मन है उनका शर्वनास निसीत है तो दोसों आपको अपने जुनकार में कोई भी एशा कारे नहीं करना है जिनसे आप मोके से छुट जाए जिह दोसों इसलिए हमने आपको यह उपाई बताए हैं शादिसा दोसों हम आपको एक और भी महत्पुन उपाई बता रहे हैं कि दोसों कि घर में जो भी कारे हैं दोसों उन्हें आप शही ढंक से रखें जिसके दोस्तों अगर आप घर में कोई भी बच्चे को रूला रहे हैं तो दोसों अपको इशान नहीं करना है बच्चे को बिल्कुली शान्त रखना है जिए दोसों घर में प्रेम भरा माहौल अगले 48 घ जुन्टों में रखना है कि दो दोसवा अपको अपने जुन्काल में इन बातों का धियान रखना बहुत यदा जरूरी है जहां अपको शुवा ब्रहमूरत में उठकर तीन से पांच बजे की बीच उठकर आपको 108 बार राम नाम का जाप करना है और भगवान श्री राम को अपने दुख की शारी जो पीड़ाएं है उन शबी को आपको शुनाना है दूसरों आप शिबी को बता दे कि आपको भगवान श्री राम श्वेंग आप शिबी के शाथ रहेंगे और भगवान श्री राम की दिविशक्तियां आपकी शाथ रहेंगी और दोस्तों इनसे आप ज़र्व के उनकाल में हमेशा शकारत्मक के ही कारे होंगे कोई भी दुश्मन कोई भी शत्रु आपको परिशान नहीं कर पाएंगे और दोस्तों यह पाये हैं यह बहुत यह कारगर उपाये ही जिन जिया दूस्तों खाशकर अगले 48 घंटों में अगर आपने इन उपाय को कर लिया तो दूस्तों आपके लिए शोने परशुःगा वाला इस्तित्धु होगा जिया दूस्तों इसके उपरांती दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि इसके आपको प्रिजुकाल में एक और भी महत्पुन बात का ध्यान रखना है कि घर में बिल्कुली शोर सराबे का महौल नहीं बनाना है और नहीं दोस्तों किशी ऐसे जिवजनतु का आपको ठेश पहुंचाना है महत्पुन बात आपको बताते हैं कि धनकी दिवी माताल लक्ष्मी का वाश आप शिवी के घर में होगा पेशों की तंगें आप शिवी के उनकाल से दूर होंगी और दोसों इनके लिए आपको कुछ महत्पुन बातों को आपको ध्यान रखना होगा जयतों सुझों कि मात लक्षमी is पर्षण होते हैं बशहों को अपनी उनकाल में मैधन बातों का ध्यान रखना है जो कि मात लक्षमी को सबस्प्राइध करें है जिक्ति हो चाहत हां दोस्तो मैं ध्यांको हिस cd observahari कि आने वाले शुमे में कभी भी को इस्तरी को परिशान नहीं करना है नहीं उनको दुख देना है नहीं उनको अब शब्द बोलना है ज्यादोसों चाहिव इस्तरी आपके घर की हो या फिर बाहर की हो ज्यादोसों बश आपको उन शबी का आदर करना है शमान करना है ज्याद बात का ध्यान रखें ये दोस्व माताल लक्ष्मी के शबशे बड़े प्रशन करने के उपाय हैं जी है दोस्व और इन शे भगवान श्री राम भी प्रशन होते हैं और कर्म के देता भगवान श्री प्रशन होते हैं कि दोस्व अगर आप शबी के परती अच्छे भाव रख काल में सब कुछ बगवान शिरी राम जी पर छोड़ देना है दोसों आपके जुनकाल में कोई भी प्रेशानी नहीं होगी इस बात का दावा है इस बात की गिरंटी है तो दोसों इन बातों का ध्यान आप आने वाले 48 घंटों के अंदर रखेगा शमे बहुत ये अच्छे है दोसों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए आप शिवी का धर्निवाद आप शिवी का दिन शुब हो मंगल